Khabre India news bulletin 8 November, दिन सोमवार। सभी श्रोताओं को प्रियांशी का नमस्कार। इससे पहले कि हम खबरों की शुरुआत करें, आइए जान लेते हैं आज के मुख्य समाचार। सौर ग्रीन ग्रिड पहल के समर्थन में अमेरिका, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने की थी one sun one world one grid की शुरुआत। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से भारत बाहर, अफगानिस्तान पर न्यूजीलैंड की जीत से सेमीफाइनल में पहुंचने की आखिरी उम्मीद हुई खत्म। मूसलाधार बारिश से डूबा चेन्नई शहर, घरों में घुसा पानी, बीती रात में 10 घंटों में 14 सेंटीमीटर बरसात। आज से नहाए खाए के साथ छठ पर्व की शुरुआत, संतान प्राप्ति और बच्चों की मंगल कामना के लिए निर्जला व्रत और पूजा करती हैं महिलाएं। महंगाई को लेकर प्रियंका का केंद्र सरकार पर निशाना, बोली जनता को महंगे दिनों से चाहिए निजात। जिन्ना के बाद सोफे को लेकर घिरे अखिलेश यादव, सैफई में डेंगू पीड़ित परिवार से मुलाकात के दौरान सोफे पर बैठे अखिलेश की तस्वीर पर बवाल। बीजेपी का तंज, कहा शहजादे जहां जाते हैं अपना सोफा साथ लेकर जाते हैं। केजरीवाल के बाद ममता बनर्जी ने भी केंद्र से और छह महीने की फ्री राशन देने की की मांग। बच्चों को जल्द लगेगा टीका, केंद्र सरकार ने जायडस कैडिला को दिया एक करोड़ वैक्सीन का ऑर्डर। हरियाणा और यूपी समेत कई शहरों में सांस लेना भी हुआ मुश्किल, सिगरेट के धुएं से भी अधिक खतरनाक हुई हवा। रंग बिरंगी रोशनी से सरोवर हुआ इलाहाबाद विश्वविद्यालय, आज यूनिवर्सिटी में होगा कन्वोकेशन। Khabre India News बुलेटिन के डिजिटल कार्यक्रम में आपका स्वागत है। अब हम आज की कुछ महत्वपूर्ण खबरों को विस्तार से जानेंगे। ग्लासगो में कॉप 26 जलवायु परिवर्तन सम्मेलन में वैश्विक ऊर्जा ग्रिड से संबंधित ब्रिटेन और भारत के नेतृत्व वाले ग्रीन पहल के साथ अमेरिका ने भी हाथ मिलाया। इसकी शुरुआत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने की थी। इस सप्ताह के प्रारंभ में ग्रीन ग्रिड की पहल one sun one world one grid संचालन समिति की बैठक में अमेरिका के ऊर्जा मंत्री जेनिफर ग्रानहोम ने कहा कि अमेरिका जलवायु वार्ता में वापस लौटने एवं नई पहल से जुड़ने पर रोमांचित है। उन्होंने कहा कि साल में मानव जाति जितना ऊर्जा इस्तेमाल करती है वह उस ऊर्जा के बराबर है जो एक घंटे में सूर्य से धरती पर पहुंचती है। चेन्नई में शनिवार सुबह से हो रही बारिश के चलते बाढ़ जैसे हालात बन गए हैं। 2015 के बाद चेन्नई शहर में पहली बार इतनी अधिक बारिश हुई है। कई इलाकों में सड़क और घरों के अंदर पानी भर गया है। वहीं प्रशासन ने रविवार को बाढ़ की चेतावनी भी जारी कर दी है। शनिवार रात से रविवार दोपहर एक बजे तक चेन्नई में 14 सेंटीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है। मौसम विभाग के मुताबिक चक्रवर्ती सिस्टम बनने के कारण चेन्नई में भारी बारिश रिकॉर्ड की गई है। नॉर्थ ईस्ट मानसून के चलते 9 से 11 नवंबर के दौरान आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के तटीय इलाकों में भारी बारिश की संभावना जताई गई है।
देश में कोरोना वायरस के खिलाफ वैक्सीनेशन कैंपेन में जल्दी 12 से 18 साल की उम्र के बच्चों को भी टीका लगाया जाएगा। सरकार ने अहमदाबाद की कंपनी जायडस कैडिला को वैक्सीन की एक करोड़ डोज खरीद का ऑर्डर दिया है। तीन डोज वाली जायकोव डी नामक इस वैक्सीन को लगाने के लिए सुई की जरूरत नहीं होगी। यह पहला ऐसा टीका होगा जिसे भारत के मेडिसिन रेगुलेटर ने 12 साल या उससे ज्यादा उम्र के लोगों के वैक्सीनेशन के लिए मंजूरी दी है। देश में विकसित दुनिया के पहले डीएनए बेस्ड कोविड 19 टीके को वैक्सीनेशन प्रोग्राम में शामिल करने के लिए शुरुआती कदमों को हरी झंडी दी गई है, लेकिन शुरुआत में इसे एडल्ट्स को लगाने की प्राथमिकता दी जाएगी। आज की खबरों में बस इतना ही। अब दीजिए हमें इजाजत। नमस्कार।